UPSC ESE की जो है वो नोटिफिकेशन आ चुकी है और अगर आप जो है वो एससी या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके पास जो है वो वैलिड एससी या फिर एसटी कैटेगरी Certificate होनी चाहिए, वरना जो है वो आपके, आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो देखो इसमें जो है वो एक डेट, दो डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एक जो है वो last date of form filling, ये जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका जो Certificate है, सॉरी आठ दस चौबीस, तो आपका Certificate जो है वो इस डेट से पहले बना होना चाहिए और तभी आपको जो है वो Certificate का मीन्स बेसिस पे आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट होगा, वरना जो है वो आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। और नोटिफिकेशन में आप नीचे जाओगे तो पहली बात कि यहाँ पे जो है वो आप एज रिलैक्सेशन की देखोगे तो अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको फाइव ईयर का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन का बेनिफिट है। तो आप जो है वो यूआर कैटेगरी के जो candidates हैं, अगर उनसे पाँच साल एज आपकी ज़्यादा भी है तब भी आप जो है वो फॉर्म फिलअप कर सकते हो और आप S C S T category से सीट ले सकते हो। ओके, अब इसके बाद जो है वो नीचे आते हैं तो देखो यहाँ पे जो है वो एक चीज़ और है, क्लॉज सिक्स में यहाँ पे देखोगे नोट सिक्स में कि आप अपना कैटेगरी चेंज नहीं करा सकते। मीन्स अगर आपने अगर एससी या फिर एसटी फिलअप कर दिया है और अगर आप सोचोगे कि मैं अपना ओबीसी में करा लूँ या फिर EWS में करा लूँ तो ये सभी नहीं होगा। ओके, तो इस बात का ध्यान रखना, अगर आपके पास फॉर्म, आपके पास Certificate है तभी आप जो है वो फॉर्म में अपना कैटेगरी एससी या फिर एस, एसटी देना। और अगर आपके पास Certificate नहीं है तो आप जो है वो यूआर से फॉर्म फिलअप करना। ओके, मेक श्योर कि आप जो है वो इस बात का ध्यान रखो, अगर आपके पास Certificate है तभी SC ST से फॉर्म फिलअप करना, नहीं है तो आप जो है वो यूआर कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करना। और अगर आप यूआर कैटेगरी में हैं और सोच रहे हैं कि बाद में मैं एससी और एसटी में चेंज करा लूँगा तो ये भी पॉसिबल नहीं है। ओके, ऐसा भी नहीं होगा। तो आपको जो है वो बहुत सोच समझ के फॉर्म फिलअप करनी है। तो आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और कुछ
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोज़ देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पर भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद ज़रूर कर लो, आचार्य प्रशांत।
हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अब यहाँ पे जो है वो अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो बस आपके पास एक जो प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट होता है ना, उस फॉर्मेट पे आपका Certificate बना होना चाहिए। आप जो है वो इसको, इस वाले पैराग्राफ को पढ़ोगे तो आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ जाएगी कि जो भी भारत सरकार की गाइडलाइंस है उस बेसिस पे आपका Certificate बना होना चाहिए। तो इसका जो है वो यहाँ पे आप देखोगे कि ऐसा कुछ एक पेज का फॉर्मेट होता है और ऐसे फॉर्मेट पे ही आपका Certificate बना होना चाहिए ताकि आपको बाद में जो है वो कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ओके, सो बस आपको Certificate अपना बनवा लेना है और अगर आपके पास पहले से है तो ये फॉर्मेट से मैच कर रहा है तो कोई बात नहीं, आपको एससी या फिर एसटी जिस भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो उससे आप बेझिझक फॉर्म फिलअप करो। लेकिन अगर आपका जो कैटेगरी है वो इससे मैच नहीं करता है तो आपको जो है वो Certificate पहले बनवा लेनी है, और अगर Certificate लास्ट डेट के पहले बन जाती है तो फिर आपको जो है वो एससी या फिर एसटी कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करनी है। अब यहाँ पे देखो कि जो Certificate है वो EWS और ओबीसी के लिए तो रहती है कि एक तारीख से पहले एक तारीख एक अप्रैल 2024 के बाद होना चाहिए, लेकिन ऐसा जो है वो एससी या फिर एसटी के लिए नहीं होती है। मीन्स आपका जो है वो बस फॉर्मेट मैच करना चाहिए, मेन है फॉर्मेट। ओके, फॉर्मेट है और दूसरा कि क्रूशियल डेट। हाँ ये बात है, ये आपका Certificate जो है वो आठ दस चौबीस से पहले बना होना चाहिए। ओके, ये बात बस लागू होती है, ये पहला और तीसरा पहला और तीसरा चौथा नहीं लागू होती है। तो आपका जो Certificate है वो फॉर्मेट मैच करना चाहिए, फर्स्ट थिंग, एंड सेकंड कि आपका जो है वो क्रूशियल डेट के पहले आपका जो Certificate है वो बना हो, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सो आई होप कि आपको जो है वो इसके रिगार्डिंग मैंने जानकारी दी है। और अगर आपको नहीं पता है कि Certificate कैसे बनता है तो इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल्ड वीडियो बना दिया है SC ST का, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जो है वो डिस्क्रिप्शन को चेक करके उस वीडियो को देख लेना, तो आपकी वो भी जो क्वेरी होगी वो भी सारी दूर हो जाएंगी।